आगे बढ़ने से पहले सबसे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन, ये समीर ऐप है, S A M E E R। ये एंड्रॉयड और एप्पल दोनों में ही अवेलेबल है। ये सेंट्रल गवर्नमेंट की ऐप है। इस ऐप से आप जो टूटे फूटे सड़कें हैं जिनसे पॉल्यूशन हो रहा है, आप उन सड़कों के बारे में कंप्लेन लॉग कर सकते हैं। बहुत ही इफ़ेक्टिव ऐप है ये। अगर आप इस ऐप को यूज़ करते हैं, क्योंकि ये सेंट्रल गवर्नमेंट का ऐप है, तो इसे जैसे कि आपने हरियाणा में हरपथ ऐप को यूज़ किया होगा, और हरपथ ऐप में जब आप यूज़ करते हैं तो एमसीजी बोलती है ये हमारा रोड नहीं है, जीएमडीए बोलते हैं कि ये हमारा रोड नहीं है, पीडब्ल्यूडी बोलती है हमारा रोड नहीं है, और आखिर तक वो रोड नहीं बनता है। तो ये इसका रामबाण इलाज है। इस ऐप को यूज़ कीजिए और जहाँ पे भी आप देख रहे हैं कि टूटी फूटी सड़कें हैं जिसकी वजह से धूल मिट्टी और पॉल्यूशन हो रहा है, इसमें एक ऑप्शन है, उस ऑप्शन को सेलेक्ट करके उस जगह पे रहते हुए वहाँ की फ़ोटो खींचिए और यहाँ पे कंप्लेन लॉग कीजिए अपनी इन्फॉर्मेशन देकर, उस पर एक्शन ज़रूर होगा, ये गारंटी है मेरा। मैंने एक दो जगह ये करके देखा और वहाँ पे काम हुआ है। आप सबसे, सिर्फ एक नहीं, आप खुद तो कीजिए ही कीजिए, साथ में आपके जो भी फ्रेंड्स हैं, रिलेटिव्स हैं या जो भी आपके नेबर्स हैं, आप उनको भी कहें कि जहाँ पे भी वो टूटी फूटी सड़कें देखें जिसे दिल्ली गवर्नमेंट या हरियाणा गवर्नमेंट नहीं बना रही है, उन सबको पॉल्यूशन वाले टैग के अंदर में समीर ऐप पर जाकर ज़रूर कंप्लेन लॉग करें। इसका सॉल्यूशन ज़रूर मिलेगा। थोड़ा हो सकता है कि आपको भी फॉलोअप करना पड़े, थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट आप जब ये एक दो बार कर लेंगे आपको समझ में आ जाएगा कि ये रामबाण इलाज है इन सारे प्रॉब्लम्स के लिए। जहाँ पे भी टूटी फूटे सड़कें देखें वहाँ पे इसका ऐप का इस्तेमाल करें और कंप्लेन ज़रूर लॉक करें। आइए अब वीडियो शुरू करते हैं। इस वीडियो में सबसे पहली इन्फॉर्मेशन मैं आपको ये देना चाहता हूँ कि जो Package 1 है Dwarka Expressway का, जो कि शिव मूर्ति से शुरू होता है और शिव मूर्ति से शुरू होकर ये द्वारका के सेक्टर 21 का जो अंडरपास है वहाँ पे जाके ख़त्म होता है। इसका जो फाइल था वो दिल्ली गवर्नमेंट ने 31 जुलाई 2020 को अप्रूव कर दिया है। तो अब यहाँ पे भी काम शुरू हो गया है। मैं Package 1 के बारे में पूरा डिटेल में वीडियो बनाऊंगा, तब बिल्कुल आपको डिटेल में बताऊंगा कि कहाँ पे क्या काम चल रहा है। बट Package 1 का जो फाइल पेंडिंग था वो दिल्ली गवर्नमेंट ने फाइनली अप्रूव कर दिया है। नितिन गडकरी सर ने अरविंद केजरीवाल सर को काफ़ी बार फॉलोअप करके कॉल किया था हमारे रिक्वेस्ट पे, और अब वो फाइल अप्रूव हो गई है। इस वीडियो में मैं आपको दिखाने वाला हूँ कि Package 2 यानी कि जो सेक्टर 21 के अंडरपास से शुरू होता है और ये जो सारा आप अलाइनमेंट देख रहे हैं यहाँ से लेकर ये इस पॉइंट तक, इसके बाद यू ई आर 2 शुरू होता है। यू ई आर 2 का मैं सितंबर में कोशिश करूँगा वीडियो बनाने का। अभी वहाँ पे लैंड एक्विजिशन चल रहा है, लैंड एक्विजिशन जब खत्म होगा तब मैं उसका वीडियो बनाऊंगा। तो ये जितना भी आप अलाइनमेंट देख रहे हैं Package 2 का, इन सब में पिलर के काम चल रहे हैं। अगर आप आज के डेट में वहाँ पे जाएंगे तो आपको पिलर का काम होता हुआ दिखेगा, आपको सरिये खड़े हुए दिखेंगे वहाँ पे। यहाँ पे मैं आपको ये दिखाना चाहता हूँ कि जैसे गुड़गांव में हमारा पिलर ऑफ होप सेक्टर 109 में है, वैसे ही Dwarka Expressway का जो First Pillar है दिल्ली के साइड में, उसका कास्टिंग का काम शुरू हो गया है, यानी पिलर को कंक्रीट किया जा रहा है। तो मैंने वो वीडियो रिकॉर्ड किया आप सबको दिखाने के लिए और काफ़ी अच्छा मोमेंट था जब मैंने भी ये देखा कि कास्टिंग हो रहा है। और आपको ये भी बताऊंगा इस वीडियो में कि एनएचएआई या जय कुमार का जो टारगेट है अगस्त 2020 तक, तो अगस्त 2020 यानी कि 31 अगस्त 2020 तक कि आपको कितने पिलर्स यहाँ पे कंक्रीट हुए हुए दिख जाएंगे बाय एंड ऑफ अगस्त 2020, यानी कि नेक्स्ट 15 दिन में कितने पिलर यहाँ पे कास्ट होंगे मैं वो भी आपको बताने वाला हूँ। ये जो वीडियो है, इस वीडियो को मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ मैं कहाँ का वीडियो आपको दिखाने वाला हूँ। ये भरतल चौक है, ये IICC है sector 25 का। यहाँ से अगर आप इस डायरेक्शन में जाएंगे तो ठीक इस जगह में सेक्टर 27 है द्वारका का और ये सेक्टर 28 है द्वारका का। यहाँ पे काम चल रहा था, यहाँ पे एक टेम्प्रेरी रोड भी ओपन किया गया था जिसे हाई टेंशन वायर की वजह से बंद कर दिया गया। अब यहाँ पे पिलर को कास्ट करने का काम शुरू कर दिया गया है। तो आइए मैं आपको यहाँ का वीडियो दिखाता हूँ। बहुत ही पॉजिटिव मूवमेंट है ये, ये हमें होप देती है कि Dwarka Expressway बनेगा और टाइम से पहले बनकर कंप्लीट होगा।
हाय, इस समय मैं Dwarka Expressway के package 2 में हूँ और मेरे राइट हैंड साइड में सेक्टर 28 है और लेफ्ट हैंड साइड में सेक्टर 27 है। और यहाँ की अगर मैं बात करूँ package 2 में जो दिल्ली का सेक्शन है, यहाँ पे हमारा पिलर ऑफ होप कास्ट होना शुरू हो गया है। मैं कैमरे को दूसरी तरफ घुमाता हूँ, आपको पता चलेगा। ये देखिए, ये जो पिलर है इसे आधा कास्ट कर दिया गया है। तो ये दिल्ली का पिलर ऑफ होप है। ये वो एरिया था जहाँ पे पहले खेत हुआ करते थे और यहाँ से आगे रोड नहीं था। तो इस एरिया में अब आप अगर देखेंगे तो ये पहला पिलर का कास्टिंग शुरू हो गया है। यहाँ पे एक पिलर और वहाँ पे देखिए एक और पिलर, यानी कि दो पिलर का यहाँ पे कास्टिंग शुरू हो गया है। और अगर हम अगस्त 2020 की बात करें तो जय कुमार का जो यहाँ के कॉन्ट्रैक्टर हैं package 2 के, NHAI और जय कुमार का यहाँ पे टारगेट है कि package 2 में एटलीस्ट अगस्त 2020 ख़त्म होने से पहले पहले 11 पिलर ऐसे कास्ट कर देंगे। अगर हम इस डायरेक्शन में आगे चले जाएंगे तो हम गुड़गांव की तरफ चले जाएंगे और अगर हम इस डायरेक्शन में इस तरफ जाते हैं तो हम IICC की तरफ चले जाएंगे। वहाँ पे अगर मैं आपको दिखाऊं, जूम करता हूँ, देखिए वहाँ पे आपको लास्ट में IICC की बिल्डिंग भी दिख रही होगी, वो sector 25 है द्वारका का। इस समय मेरे लेफ्ट हैंड साइड में सेक्टर 28 है और राइट हैंड साइड में सेक्टर 27 है। यहाँ पे हाई टेंशन वायर्स हैं जिन्हें यहाँ से हटाना है। अ, हटाने का मतलब है हाई टेंशन वायर का जो हाइट है उसे इंक्रीज़ किया जाएगा, क्योंकि अगर आप आगे देखेंगे क्योंकि अगर आप आगे देखेंगे तो वहाँ पे एलिवेटेड रास्ता है और वो एलिवेटेड रास्ता काफ़ी पास है हाई टेंशन वायर के, तो गाड़ियाँ आने जाने के लिए इस हाई टेंशन वायर का जो हाइट है उसे ऊपर इंक्रीज़ करना है। वो भी मुझे लगता है कि अगले नेक्स्ट 3 टू 4 मंथ्स में इस काम को कंप्लीट कर दिया जाएगा। आज फिफ्टींथ ऑफ अगस्त है, सबको हैप्पी इंडिपेंडेंस डे। क्योंकि आज फिफ्टींथ ऑफ अगस्त है इस वजह से आपको साइट पे एक भी लेबर नहीं मिलेगा। आज सबका नेशनल हॉलीडे है तो वो लोग भी छुट्टी पे हैं। बट मैंने सोचा कि क्योंकि पिलर कास्ट होना यहाँ पे शुरू हो गया था, ये फर्स्ट पिलर और ये सेकंड पिलर, ये दोनों कास्ट होने यहाँ पे शुरू हो गए थे, तो मैंने सोचा वीडियो बना के आपको एक छोटा सा अपडेट दे दूँ। और ये बहुत खुशी की बात है कि 11 पिलर दिल्ली में 11 पिलर कास्ट होने वाले हैं और ये विद इन नेक्स्ट 15 डेज़ में ये 11 के 11 पिलर यहाँ पे फुल्ली ऊपर तक कास्ट हो जाएंगे।
इस पोर्शन में और जो धूलसिरस वाला सेक्टर है, सेक्टर 24, जहाँ से धूलसिरस चौक से आप नजफगढ़ ड्रेन की तरफ जाएंगे तो वहाँ पे जो एरिया है वहाँ पे भी कुछ पिलर कास्ट होने वाले हैं। और अगर आप पूरे Dwarka Expressway में देखें Delhi side में, तो ऐसे आपको बड़े-बड़े जो स्ट्रक्चर्स हैं वो दिखने लगेंगे, जो सरिये हैं वो आपको नज़र आएंगी ज़मीन से ऊपर उठते हुए। और ऐसा पूरे Dwarka Expressway में ही अब आपको दिखेगा दिल्ली के सेक्शन में। तो ये जो पिलर ऑफ होप है ये हमें होप देती है कि Dwarka Expressway कंप्लीट होगा और जल्दी कंप्लीट होगा। package 2 का जो टाइमलाइन है वो भी एक्सटेंड हो गया था, जैसे कि पैकेज 3 और 4 का टाइमलाइन एक्सटेंड हुआ था, तो इसका जो टाइमलाइन है आप मान के चलिए कि नेक्स्ट ईयर यानी कि दिसंबर 2021 तक package 2 कंप्लीट हो चुका होगा। एक या दो महीने का ऊपर नीचे आप जोड़ सकते हैं। और जब package 2 कंप्लीट होगा तो दिल्ली गुड़गांव के बीच में जो कनेक्टिविटी है वो हो जाएगी। पैकेज 3 और 4 मिड नेक्स्ट ईयर तक आप मान के चलिए, और ये जो सेक्शन है package 2, इसकी कनेक्टिविटी गुड़गांव के साथ नेक्स्ट ईयर एंड मान के चलिए आप। इस वीडियो को बनाने का ये मकसद था कि आपको पता चले कि पिलर्स कास्ट होने शुरू हो गए हैं दिल्ली में भी। ये बहुत ही पॉजिटिव न्यूज़ है। वीडियो पसंद आए तो वीडियो को सबके साथ शेयर कर दीजिएगा। चैनल में पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, और आपके जो नेबर्स हैं, आपके को वर्कर्स हैं, उनको भी बोलिए चैनल को सब्सक्राइब करने, जिनका थोड़ा सा भी इंटरेस्ट है Dwarka Expressway में। ये हम सब के लिए बहुत ही पॉजिटिव मूवमेंट है कि Dwarka Expressway का जो पिलर है दिल्ली के साइड का वो कास्ट होना शुरू हो गया। और आप सबको ऑलरेडी पता है कि 31 जुलाई 2020 को दिल्ली गवर्नमेंट ने Package 1 का भी अप्रूवल दे दिया है। तो जो फाइल 2 साल से पेंडिंग थी वो फाइल अप्रूव हो गया है। दिल्ली का Package 1 जो है शिव मूर्ति से लेकर सेक्टर 21 के अंडरपास तक, वहाँ का भी काम बहुत जल्द शुरू होगा। मैं उसका भी अपडेट आपके साथ शेयर करूँगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।